हेलो अर्वान और वाकम बैक तो वारण बंदा मैं हूँ अलीशाविस खान तो गाइस काफी इंतिजार करने के बाद कॉलोड़ुटी मोबाइल हमारे फोन पर लाउंच हो चुका है और अगर अभी आप लोगों नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाएके डाउ फोन पर इस पर मैंने कस्टम रोम इंस्टॉल कर रखी और मेरा फोन रूटीट भी है तो गैस इस ट्रिक के लिए आपको फोन रूटीट होना चाहिए रूट इस फोन का प्रोसेसर जो है वह स्नैप्डगन 626 और इसका जीप्यू है अट्रेण 506 जिसमें सिर्फ हाई ग्रा चेट के लिए वीडियो देख सकते हैं अभटोसे कश्टम रोम इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसरे इसफोन रूट कर सकते हैं तो guys, आप देख सकते हैं कि सिर्फ medium graphic support कर रहा है, high भी support नहीं कर रहा है, तो guys, मुझे लगा थो high support करता है, पर मैने अब ध्यान से देखा कि यह तो medium मे तो guys, medium graphics में बिल्कुल मज़ा नहीं आता, ना low graphics में मज़ा आता, ना medium graphics में मज़ा आता, तो guys, अब मैं आपको बताने वालों कि कैसे हम सारे other graphic option जो जैसे कि high, super high, very high या जो भी होता है और max वो कैसे unlock करते हैं तो guys, सबसे पहले आप game exit कर दीजिए, game को बंद कर दीजिए, 4 stop कर दीजिए उसके बाद, मैंने आपसे बोला था कि phone root होना चाहिए, so guys, phone दरूर root होना चाहिए और वो भी magisk है, so magisk installed होना चाहिए आपके phone पर तो guys, आप अगर नहीं जानते magisk क्या होता है, तो please YouTube पर search करिए इदवारे में उसके बाद, आप video continue करिए, so guys, magisk मेरा installed है, आप देख सकते हैं, आप मजिस्क है, मैं मजिस्क कोल कर दिखाता हूँ आपको तो guys, मजिस्क भी installed है, मतलब मेरा phone rooted है guys, तो guys, अब हाँ आते है, video के main part है, तो guys, इस trick को आगे बाद आने के लिए, हमें एक app install करनी पड़ेगी, जिसको हम कहलते है, GLTools, तो guys, GLTools जो है, वो graphics unlock करने की, graphics के सार छेल चार करने की बहुत ही अच्छी app है, जो से rooted phones पे चलती है, तो guys, हमें phone root करना पड़ेगा, मैं आपको एक और बार बार बोल रहा हूं, उसके बाद GLTools install करना पड़ेगा, तो सबसे पहले guys, मैं आपको दिखा देता हूं, कि क्या कोई other graphic tool available है, call of duty mobile के लिए play store पर बगर पर है, तो guys, चली search करते है, call of duty mobile के लिए कोई GFX tool, जैसे कि PUBG GFX tool है guys, अब हम देखते हैं कि graphic tool है या नहीं, तो guys, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ PUBG के लिए GFX tool दिखा रहा है, पर call of duty mobile के लिए कोई tool available नहीं प्रेयर इस्टोर पर, तो guys, यह video आपके लिए unique होने वाली है, तो guys, चली continue करते हैं, तो guys, चलो सबसे पहले तो मैं GL tools install कर लेता हूं, तो guys, GL tools का link आपके description में मिल जाएगा, आप download कर लीजिए, तो चलो, app install होने देते हैं पहले, तो चलो guys, अब हमारे GL tools भी install होगे, आप इसे open करते हैं, इसे permission grant कर देंगे, इसके बाद इसके जो दो option हैं उपर वाले हम इसे accept कर लेंगे, और इसके बाद install using magisk का option जो इस पर click कर देंगे, तो guys, magisk install होना चाहिए, जैसा मैंने आपको बताया है कहीं बार, तो guys, इस पर click करेंगे, तो यह एक zip create करेगा आपके SD card में, एक zip file को export कर देगा, आपके main SD card के route में, तो guys, यहाँ पर zip export उच की है, अब हम जाएंगे magisk में, तो magisk में जाने के बाद हम यहाँ का magisk के options होते हैं, एब रोर खोलेंगे magisk का, यहाँ पर modules पर click करेंगे, इसके बाद यह बादा सा plus icon जो इस पर click करेंगे, और सबसे नीचे जाएंगे अपने SD card में, file manager में जाके देखेंगे, तो यहाँ पर देखेगा आपको install real tools की zip file, इस पर click करके हम इसको install कर लेंगे, तो चलिए guys इस पर click करते हैं, और अपने अब install हो जाएगा है, तो guys, अब reboot का option आ चुका है, अब हमें सिर्फ अपना phone reboot करना है, तो चलो guys, मैं phone reboot कर लेता हूँ, guys यह देखो, अब मेरा phone भी reboot हो गया है, और इस पर आपको custom logo देख रहा होगा, superior OS का, super s बना हुआ हैंपर, तो guys, मेरा phone भी अब reboot हो जोगा है, अब हम आगे continue करते हैं वीडियो को, तो guys, phone reboot होने के बाद, हमें एक बार फिर से GL Tools app को खोलना पड़ेगा, तो चलो मैं इसे खोल देता हूँ, तो guys, इस बार आपको कुछ इस तरीके का interface देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफी सारी apps दिख रही होगी एक list में, तो guys, इस list में आपको भूनना है Call of Duty Mobile application को, तो guys, चलिए मैं भूनतो Call of Duty को, तो यह रहा Call of Duty Mobile, तो guys, इस app पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, तो चलो मैं क्लिक करता हूँ, इसके बाद जो main button है, इसका main switch enable custom settings for this app, इस पर क्लिक करके हम इसे enable कर देंगे, तो guys, यह रहा Enable हो गया, और guys, अब हम जाएंगे नीचे, यहाँ पर आपको option देखा है Use Fake GPU Info, तो इस पर क्लिक करके इसे enable कर देंगे, Use Fake CPU RAM Info और Advanced RAM Spoofing इन तीनों को on कर देंगे, तो guys, अब हम select करेंगे Custom Template, तो guys, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर मेरा Phone Adreno होगा, तो मैं सबसे हाइस वाल Adreno select करूँगा, और अगर आपका GPU है जो वो Mali है, तो आप सबसे हाइस वाला Mali select कर लेंगे, उसके बाद आप नीचे जाएंगे, और Simple Map Buffer वाले जो option है, Simple Map Buffer Emulation, इसे on कर देंगे, तो इतना ही काम करना था हमें सिफ DL Tools में, अब हमें अपना Call of Duty Mobile को फिर से एक बार launch करना है, तो चलो गाइस मेरा Call of Duty Mobile फिर से open हो रहा है, तो चलो इसे load होने जाते हैं, और मैं अब आपको मिलता हूँ जो main lobby है वहाँ पर, और यह मेरा same phone है Redmi Note 4 जो मैं आपको बताया था, तो guys इस पर तो सिर्फ medium ही support करता था, और आप देख सकते हैं कि सारे graphics यानी max तक unlog हो गया है, और guys आप देख सकते हैं, effect भी करता है, ऐसा नहीं कि यह fake हो, तो guys अभी मैं आपको max करके दिखाता हूँ, तो यह रहा max, और आप देख सकते हैं कि max करने के बाद, जो lobby पर हमारा character है, वो काफी shadow में आ चुका है, और काफी detailing आ गई उसमें, तो guys काम भी करता है, ऐसा नहीं कि fake हो, तो guys आपको मज़ा बहुत आयागा guys high graphic में खिलने में, तो guys अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज सब्सक्राइब करो, लाइक करो मेरे चैनल को, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, और शेयर करो अपने दोस्तों को भी बता हो, कि कैसे आप अनलॉक करवा सकते हैं उनके high graphics, तो guys मैं आपको एक और बार दिखाते हूं कि यह सेम फोन है, मेरे Redmi Note 4, मैंने आपको लू नहीं बनाया है, मदाख नहीं कर रहा था मैं, तो यह Redmi Note 4 ही है, और superior OSS पे Android 9.0 पर चल रहा है, तो guys आप देख सकते है Redmi Note 4, मैंने आपको बेवखूफ नहीं बनाया है, तो guys हमने High Graphics Unlock कर लिए, finally Call of Duty Mobile पर, इसके लाए में कोई GFX तूल की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ GL तूल की ज़रूरत है, और फोन रूट करने की ज़रूरत है, तो guys please subscribe to my channel, thank you.